मिस्टीरियस एर्थ में एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत है हम आज आपको बताने जा रहे हैं हिरे का बना हुआ ग्रह 5 Mysterious and Strangest Planets in a Universe Mystery in Hindi ये वीडियो देखने से पहले हमारी चैनल मिस्टीरियस एर्थ को सब्सक्राइब जरूर करेगा स्पेस बहुत बढ़ा है और इस यूनिवर्स में अर्बो प्लानेट्स है हम लोग ज्यादा तर यही मानते है कि ज्यादा तर प्लानेट्स बस एक कोला मात्र है जो स्पेस में एक्जिस्ट करते है पर इस यूनिवर्स में ऐसे बहुत सारे प्लानेट्स है जो बिलकुल आश्चरेजनक है और इनके बारे में तो आपको जानकारी होनी ही चाहिए तो चलिए जानते हैं फाइब मिस्टीरियस औं स्ट्रेंजिस्ट प्लानेट्स इन यूनिवर्स एक फिफ्टी फाइव सी एन सी आरा है ये कैने करी हिरे का बना हुआ ग्रे इस प्लानेट को आप एक जाइगांटिक विशाल डाइमेंड भी मान सकते हो क्यूंकि मानिये या ना मानिये यह ग्रेह पूरा का पूरा हीरे का बना हुआ है इस ग्रेह का नाम है 55CNCRI और इसका साइज धर्ती से दो गुना है और अमेसिंग बात यह है कि यह पूरा सॉलड डाइमेंड है डाइमेंड तब फॉर्म होती है जब हम कार्बन काबन को बहुत है भी प्रेशर के अंदर रखते हैं इस प्लेनेट के अंदर बहुत सारा कार्बन है और इसका घनत्वर इतना ज़्यादा है कि सारे कार्बन डाइमेंड की राप में कन्वत हो गए है। पर आपको ज़्यादा खुश होने की जरूरत नहीं है क्योंकि यह प्लेनेट धर्ती से 40 प्रकाशवर्ष दूर है। इस प्लेनेट की अजीब बात ये है कि इस प्लेनेट पर ग्लास रेंग शीशे की बारिश होती है। इस ग्रह का वातावरन सिलिकॉन सिलिकॉन का बना हुआ है जिसके चलते इसे इसकी खुदसूरत ब्लू कलर मिलती है। इस प्लेनेट के सतर की टेंपरेचर बहुत ज्यादा हाई है और इसके चलते ये सिलिकॉन पार्टिकॉन कंडेंस हो जाती है सॉलिड ग्लास के रूप में और इसी के चलते इस प्लेनेट पे काज की बारिश होती है। 3. Greaser 581C इस प्लेनिक को आप स्पेशल कहे सकते हो क्योंकि साइन्टिस्ट इस क्रह को उन रहों के लिस्ट में रखते हैं जिस पर लाइफ एक्जिस्ट कर सकती है। पर देखा जाए तो यह प्लेनिक धर्ती से बहुत ही जादा अलग है। यह प्लानिक एक रेट ड्वाफ का चक्कर लगाती है। इसका मतलब अगर आप इस ग्रह की सतह पर खड़े होंगे तो पूरे दिन आसमान आपको लाल दिखेगी जैसे धर्ती पर शाम को देखती है। यह प्लानिक टाइडिली लॉक्ट है। इसका मतलब इसका एक साइड हमेशा उसके सूरज के तरफ रहता है और दूसरा साइड हमेशा सूरज से दूर रहता है। अगर आप इस प्लेनेट पर रहोगे जो सूरज के तरफ है तो आपका जिंदा शरीर एक सेकंड में भाप बन कर उर जाएगा और अगर आप उस साइड रहोगे जो सूरज के उल्टे साइड है तब आप तुरंद जम जाओगे अब जबकि ऐसी हालत है तो आप सोच रहे होंगे कि यह प्लेनेट लाइफ को कैसे सपोर्ट सहयोग कर सकती है इसका उत्तर यह है कि इसकी एक्स्ट्रीम होट और एक्स्ट्रीम कोल के बीच में एक ऐसी जगह है जहाना तो जादे गर्मी है और नहीं जादे ठंडी यही वह जगह है जहां लाइफ एक्सिस्ट करने के कुछ चांस है क्या आपने कभी आस्मान को देखते हुए यह सोचा है कि काश हमारे आस्मान में दो सूरज होते वैसे आपका यह सपना सच हो सकता है अगर आप इस प्रह पर चल गए तो इस प्लानेट की खास खास बात यह है कि इसका तीन सूरज है अगर आप इस प्लेनेट पर रहोगे तो शाम के वक्त आप तीन बार सूर्यास्त को देखोगे और बेशक आप इस ब्रहमान के सबसे खुद सूरज सूर्योदे यानि सन्राइज को भी देखोगे 5. ग्लीजर 1214 B इमाजिन करें कि आप एक समुंद्र के बिच में है और दूर दूर तुर तक आपको कोई जमीन नहीं नजरा रही वैसे इस प्लेनेट पर आप रहोगे तो आपको जमीन दिखेगी ही नहीं क्यूंकि इस प्लेनेट पे अनंत पानी ही पानी है पूरा प्लेनेट पानी से ही घिरा हुआ है पानी इसकी सतह पर ही नहीं इसके सतह के नीचे भी है और उसके नीचे है बर्फ Scientist में इसे निक्नेम दिया है Waterworld इसलिए इसको एक अजीब प्लेनेट कहा जाता है तो कैसा लगा आपको हमारे इस 5 Mysterious and Strangest Planets in a Universe का अनालिसिस आप हमारे टीम को कॉमेंट करके बता सकते हैं और अगर आप चाहे तो हमारे चैनल Mysterious Earth को भी सिब्सक्राइब कर सकते हैं हमारे नए वीडियो जानकारी के लिए थांक्यू